एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं चिश्तिया और आप देख रहे हैं Chish Beauty, जहां हम बात करते हैं फैशन, beauty और डीआईवाईज की। गाइस, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा एक ओवरनाइट सीरम लेकर आई हूं। ये जो सीरम है ना, ये इतना ज़्यादा इफेक्टिव है आपके बालों के लिए कि रात भर जब आप सोगे ना तो आपके बाल हैं वो बढ़ते रहेंगे। मतलब आप तो नींद ले रहे हो लेकिन आपके hair फॉलिकल्स हैं वो जागते रहेंगे, आपका अंदर वर्क होता रहेगा एंड आपके बाल हैं उनकी ग्रोथ है वो फास्ट होती रहेगी, क्योंकि ये सीरम इतना ज़्यादा इफेक्टिव है एंड नेचुरल चीज़ों से बनाया गया है। देख लीजिए जल्दी से इसको कैसे बनाना है, कैसे लगाना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ। एंड वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए। इतनी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में आप लोगों के लिए, सारी चीज़ें मैं लेकर आती हूँ, सिर्फ एक सेकंड लगता है लाइक करने में, तो प्लीज़ लाइक करके जाया करिए एंड सबके साथ शेयर करिए। देखिए कोई भी ऐसा बंदा नहीं होगा जिसको Hairfall नहीं हो रहा होगा, सब लोग Hairfall से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो प्लीज़ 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 आपसे रिक्वेस्ट है, आपके आसपास, घर के आसपास आपके पास जितने भी कॉन्टैक्ट हैं सबको बताइए मेरे चैनल के बारे में, उनके साथ वीडियो शेयर करिए ताकि उनकी प्रॉब्लम भी ख़त्म हो सके। एंड ये जो मैं चीज़ें अपने चैनल पर लेकर आती हूँ, मोस्टली सारी मतलब देखा जाए तो डीआईवाईज होती है, घर की चीज़ें होती है, नेचुरल इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि हर एक के पास मिल जाते हैं और नहीं मिलते हैं तो आसपास पंसारी की शॉप से आप लोग लेकर आ सकते हो, अपने पास रख सकते हो और उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसके साथ में अगर मैं आपके साथ कोई भी बाहर का प्रोडक्ट यूज़ कर बताती हूँ तो ये उन लोगों के लिए होता है जो डीआईवाई नहीं कर पाते हैं, जिनके पास टाइम नहीं होता है, जो वर्किंग वुमेन होती हैं, जो कि है ना घर से बाहर रहते हैं, उनके पास ये सारी चीज़ें डीआईवाई करने का इम्पॉसिबल है कि मतलब टाइम ही नहीं होता। गर्ल्स होती हैं, स्कूल गोइंग गर्ल्स है, कॉलेज गोइंग गर्ल्स है, पीजी में रह रहे हैं, हॉस्टल्स में रह रहे हैं, उनके पास नहीं टाइम होता है, तो मुझे उनके लिए भी वीडियोस लेकर आनी होती है, ओके। एंड डीआईवाईज भी लेकर आती हूँ मैं आप लोगों के लिए जो आप लोग करते हैं। तो चलिए अब जल्दी से इसको सीरम को देख लेते हैं कैसे बनाना है और कैसे लगाना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को।
यहाँ पर गाइस ये सीरम बनकर रेडी हो चुका है। ये ओवरनाइट लगाना है सीरम आपको, ठीक है। जिसकी ऑयली स्कैल्प है, ठीक है, वो इसे एक घंटे पहले लगाएंगे, hair वॉश से एक घंटे पहले, एंड बाकी सब लोग ओवरनाइट लगाएंगे इस सीरम को, ओके। चलिए देखते हैं इस सीरम को मैंने बनाया कैसे है। एंड ये सीरम आपके बालों की ग्रोथ को बहुत फास्ट करने वाला है, क्योंकि इसके इंग्रेडिएंट हैं वो इतने अमेजिंग हैं ना इसके अंदर कि आपकी बालों की जो ग्रोथ है वो इतनी फास्ट होगी कि आप लोग चाह कर भी उसे नहीं रोक पाओगे, इतनी फास्ट ग्रोथ हो जाएगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट आप देख रहे हैं, ये एक बॉटल में मैंने hair वॉश बनाया था। आपको याद हो, जो मेरे चैनल पर रेगुलर हैं उनको पता होगा hair वॉश की इसकी वीडियो है चैनल पर, वो वीडियो मैं एंड स्क्रीन में डाल दूंगी, आई बटन में डाल दूंगी, ठीक है।
आप लोग जब ये वीडियो पूरी लास्ट में ख़त्म होती है तब स्क्रीन पे चार वीडियो आती है ना, उसमें आपको ये hair वॉश की वीडियो मिल जाएगी। आप सबसे पहले इसको देख लेना ये मैंने कैसे बनाया है। ये इतना ज़्यादा अमेजिंग है ना, मैंने इसको दो बार बना लिया है, ठीक है। आप, आपको ये वीडियो मैंने कब दी थी उसके बाद फिर से मैंने एक बार और बनाया है। इससे मैंने आपको बताया था कि आप एज ए टोनर यूज़ कर सकते हो, इसे as a hair wash use कर सकते हो, Hair डंक जब हम करते हैं वो वाला वाटर जो है वो यूज़ कर सकते हैं इससे, मतलब इतना अमेजिंग है ये, ठीक है। इसके इंग्रेडिएंट बहुत शानदार हैं, तो वो वीडियो आप लोग देखना, इसके जस्ट बाद आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसका मैंने तीन से चार चम्मच के करीब ये hair वॉश जो है ये ले लिया है, ठीक है। एंड आप लोग अगर ज़्यादा बनाना चाहें सीरम तो इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, पाँच छः चम्मच भी ले सकते हो। एंड अगर आप लोग अपने नॉर्मल रख बनाना चाहें तो अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पर समझ लिया आप चार पाँच चम्मच के करीब ले लिया है, ठीक है। चलिए इसके बाद में हमें लेना है सेकंड जो इंग्रेडिएंट है एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इस सीरम के अंदर, ये लेना है आपको aloe vera gel. Yes, aloe vera gel यहाँ पर आप लोग प्लांट का भी ले सकते हैं। आप चाहें तो प्लांट नहीं है तो आप यहाँ पर मार्केट का कोई भी एलोवेरा जेल ले लीजिए, बस थोड़ा प्योर फॉर्म में होना चाहिए। मैं यहाँ पर वाव का एलोवेरा यूज़ कर रही हूँ जो कि 99% प्योर फॉर्म में होता है, ठीक है। एंड आपके पास पतंजलि का है तो आप वो भी ले लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको एलोवेरा लेना है दो चम्मच के करीब, ठीक है। एलोवेरा गाइस इतना अमेजिंग होता है, आपके बालों की लेंथ को इंक्रीज़ करता है, आपके बालों की सारी प्रॉब्लम, यहाँ तक कि बालों में इचीनेस है, जुएँ हो गई है, लीकें हो गई है, डेंड्रफ हो गया है, खुजली हो गई है, उन सबको हटाकर बालों की लंबाई को बढ़ाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है। बिकॉज इसके अंदर 200 न्यूट्रिएंट्स होते हैं, 18 एमिनो एसिड्स होता है एंड 20 मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, जो कि बालों की ग्रोथ को बहुत ज़्यादा फास्ट कर देते हैं, ठीक है। इसलिए यहाँ पर हमने एलोवेरा को ऐड किया है इसमें। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ले रही हूँ मैं आंवला जूस। ये है पतंजलि का आंवला जूस। और अगर आपके पास ये आंवला जूस नहीं है तो आप लोग क्या करेंगे, जो हमारी ड्राई आंवला होती है उसको पानी में आपको सोक कर लेना है रात भर के लिए, बहुत ही कम पानी में, ठीक है। और फिर सुबह उसको अच्छे से अलग कर लीजिए और जो वो वाटर होगा ना, उस वाटर को आपको यूज़ कर लेना है, ठीक है। या फिर जो ताज़ा आंवला होता है अगर वो हो तो वो भी उसका भी जूस ले सकते हैं। खैर अब तो गर्मी आ गई तो I don't know वो मिल रहा होगा मार्केट में या नहीं। एंड यहाँ पर मैं पतंजलि का एलो आंवला जूस ले रही हूँ जो कि मैंने दो चम्मच लिया है। आंवला जो होता है वो बालों को लंबाई के लिए, बालों में घनापन लाने के लिए, बाल जो है वो काले बनाए रखने के लिए बहुत अच्छा होता है, बिकॉज इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो कि हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, है ना। तो ये आपके बालों को काला बनाने के लिए बहुत अच्छा है आंवला। तो यहाँ पर आपको ये दो चम्मच के करीब लेना है। अब आप लोग बोलेंगे कि हम आंवला पाउडर ले लें, अगर आप पाउडर ले लोगे तो ओवरनाइट आप इस सीरम को लगाओगे तो सारा पाउडर आपके बालों में चिपक जाएगा, है ना।
इसलिए बोल रही हूँ कि आप पाउडर नहीं लें, या फिर उस पाउडर को आप है ना थोड़े से पानी में भिगो के रख देना चार पाँच घंटे, उसके बाद में उस पानी को छान के और वो पानी यूज़ कर लेना, ठीक है। समझ आ गया, मैंने सारा अल्टरनेट आपको दे दिया है। अब लेंगे हम next ingredient castor oil. Castor oil guides आपके न्यू हेयर्स लाने के लिए काफ़ी अच्छा है, आपके बालों में जो थिनिंग की प्रॉब्लम है ना उसको दूर करता है, ठीक है। ये जो रेमेडी, ये जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ये आपको पता है अभी जो हमारा वन मंथ जो hair fall control challenge and thinning की जो प्रॉब्लम है उसे दूर करने के लिए जो एक चैलेंज चल रहा है उसी का पार्ट है ये वाला ओवरनाइट सीरम, ठीक है। आ, बीच में दूसरी वीडियो भी आ रही है क्योंकि मुझे सभी के लिए वीडियो लानी पड़ती है, इसलिए तो आप लोग वो जो भी चैलेंज कर रहे हैं वो ये सारी रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर आपने देखा मैंने सिर्फ एक चम्मच कैस्टर ऑयल लिया है, ये बहुत ज़्यादा थिक होता है तो हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना, एक चम्मच इनफ है ये। एंड इससे आपके न्यू हेयर्स आएंगे, आपके बाल हैं वो काले बने रहेंगे और ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा हो जाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एसेंस, एसेंशियल ऑयल्स ऐड कर रही हूँ कुछ, ठीक है। आपके सबके पास I know होंगे, काफ़ी के पास नहीं भी होंगे तो कोई दिक्कत नहीं, जिनके पास एसेंशियल ऑयल नहीं है वो सब स्किप कर देना, आगे आपको कुछ नहीं डालना है, सिर्फ विटामिन ई जो कैप्सूल होते हैं वो आप चार कैप्सूल इसमें डाल देना, ठीक है। एंड जिनके पास एसेंशियल ऑयल है वो सब एसेंशियल ऑयल डालना, कम से कम चार पाँच डाल देना। आपके पास जो जो Hair से रिलेटेड हैं वो सब डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पर जो ले रही हूँ, फर्स्ट मैंने यांग यांग लिया है, उसके बाद में सैडरवुड है, ये मैंने सब जितने मैंने टोटल चार एसेंशियल ऑयल डाले हैं और चारों ही मैंने पाँच पाँच ड्रॉप करके डाल दी है, ठीक है। ये सब बालों की थिकनेस के लिए हैं, जैसे कि ये सैडरवुड है ना, ये भी बालों को थिक बनाता है, न्यू हेयर्स उगाने में हेल्प करता है। यांग यांग है, ये बालों को न्यू हेयर्स के लिए बेस्ट है ये वाला भी, ठीक है, और बालों की मजबूती के लिए बहुत अच्छा है। एंड इसके साथ में फिर है टी ट्री का एसेंशियल ऑयल जो कि मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ये आपकी इचीनेस के लिए अच्छा है, आपके जो फंगल इन्फेक्शन हो रखा है उसके लिए काफ़ी अच्छा है, डैंड्रफ हो रहा है उसके लिए काफ़ी अच्छा है, है ना। तो ये काफ़ी अच्छा है टी ट्री वाला, इसकी भी मैंने पाँच बूंदें डाली है। एंड इसके बाद में आप देखेंगे तो मैंने रोज़मेरी का डाला है, ठीक है। तो रोज़मेरी, टी ट्री एंड जो है ना कुछ सभी के पास I think अब तो काफ़ी लोगों ने ख़रीद लिए हैं एसेंशियल ऑयल, तो आप लोग के पास अगर नहीं है तो आप एक दो एसेंशियल ऑयल लेकर रख लीजिए, है ना। जैसे कि ये टी ट्री का है, काफ़ी लोगों को खुजली और ये डैंड्रफ की शिकायत रहती है तो टी ट्री हमेशा अपने पास रखिए। ये पिंपल के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है, आपके फेस पे पिंपल हो रहा है तो आप वहाँ पर इसे लगा सकते हैं एलोवेरा में मिला के, तो भी आपके है ना पिंपल की प्रॉब्लम दूर होती है। तो टी ट्री तो एक लेके रखिए आप लोग, है ना। और इसके अलावा आप और भी बहुत सारे हैं, लेमन ग्रास का ले सकते हो आप, लेवेंडर ले सकते हैं, रोज़मेरी ले सकते हैं, यूकेलिप्टस ले सकते हैं एंड ऑरेंज का ले सकते हैं अगर स्किन के लिए भी यूज़ करना चाहें तो, क्योंकि वो Hair और स्किन दोनों के लिए अच्छा है, है ना। एंड इसके अलावा बहुत सारे एसेंशियल ऑयल हैं एंड काफ़ी अच्छे अच्छे एसेंशियल ऑयल्स हैं।
तो आप लोग वो ले सकते हैं। मेरे पास टोटल जितने भी एसेंशियल Oil हैं, अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगी कि आपको कौन सा लेना चाहिए वो उसके ऊपर, ठीक है। पहले भी मैंने आपको कई बार इसके लिए बोला है, लेकिन टाइम ही नहीं मिलता, आप लोग बताएंगे तो ज़रूर बना दूंगी, ओके। एंड वैसे मैं हर वीडियो में आपको बताती रहती हूँ कि आप ये ले लो, ये ले लो, है ना, तो ऐसे ऐसा मतलब ऐसा है नहीं कि अलग से कोई वीडियो आए, लेकिन आप बोलेंगे तो ज़रूर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देख लिया, आपने सारे इंग्रेडिएंट मिक्स कर लिए हैं, बस इसको आपको अच्छे से अब मिक्स कर लेना है, काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसको रात में आपको लगा लेना है, अपनी स्कैल्प के ऊपर लगाना है, ठीक है। स्कैल्प पर लगाकर और थोड़ा सा मसाज करना है, बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं करना है। ये जो आप देख रहे हैं इसको नॉर्मल जो हम तेल कैसे लगाते हैं सिर में, बस उसी तरह से इसको लेकर लगाना है। पूरी स्कैल्प को इतना ऑयली मत बना लीजिएगा, ठीक है। बस नॉर्मल Oil की तरह हमें लगा के मसाज करना है और फिर ब्रेड बना के छोड़ दीजिएगा। लेंथ पर इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है, ओनली स्कैल्प पर लगाना है इसको, क्योंकि स्कैल्प से हमें जो बालों की ग्रोथ है वो फास्ट होगी, बाल हैं वो न्यू हेयर्स आएंगे। एंड इसके साथ ही डैंड्रफ की, इचीनेस की, कोई भी पिंपल हो गया वो शिकायत है वो सारी चली जाएगी, ओके। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप लोग इसे वीक में कम से कम दो बार लगाइए। एंड अगर बच जाता है तो आप इसे स्टोर करके किसी भी कंटेनर में डाल के रख सकते हो, ज़रूर नहीं है फ्रिज में रखना, रूम टेम्परेचर रख पर रख सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें एसेंशियल Oil डाला है तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, आराम से आपका एक हफ्ते तक चल जाएगा ये, ठीक है। तो आप इतना बना लेना कि हफ्ते में आप दो तीन बार इसको यूज़ कर लो और बस फिर ख़त्म हो जाए, ओके। एंड इसको सब लोग लगा सकते हैं, बस छोटे बच्चे नहीं लगाएंगे, दस साल से ऊपर के सब लोग इसको लगा सकते हैं, ठीक है। जो टीनेजर हैं वो एसेंशियल Oil थोड़े से कम क्वांटिटी में डालना, एक दो बूंदे डाल देना काफ़ी रहेगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बाकी सब लोग यूज़ कर सकते हैं। एंड बहुत ही अमेजिंग रेमेडी है ये, आप लोग ज़रूर ट्राई करना गाइज, इससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आप लोगों के, जो Hairfall हो रहा है ना वो भी कम हो जाएगा इससे, ठीक है। एंड इसके साथ ही साथ मेरे चैनल पे बहुत सारी रेमेडीज़ है, आप लोग सब विजिट करिए, चैनल को देखिए, कोई भी रेमेडी उठाइए, जो भी आपका मन करे उसको उठाकर कम से कम चार पाँच बार उस रेमेडी को यूज़ कर लीजिए, लगा लीजिए, आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे, बालों की ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। जो नए मेरे साथ जुड़ रहे हैं, एवरी डे नए बहुत सारे लोग आ रहे हैं, तो आप लोग भी देखिए और जल्दी से अपना hair केयर स्टार्ट कर लीजिए, समर स्टार्ट हो गया है। वीडियो पसंद आई तो बहुत सारे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ज़रूर, ठीक है। Bye bye, take care, bye bye.